Good morning students. Today we will discuss about model test paper first. देखो बच्चों, आज जो हमारा model test paper first है और ये बेस्ड है बच्चों, जो अब तक हमने वन टू Fourth चैप्टर किए हैं उनके, उनके ऊपर बेस्ड है, ठीक है। उस वन से लेकर के और Fourth चैप्टर तक के क्या है, इसमें क्वेश्चन आंसर हैं वो पूछे गए हैं, ठीक है। आज हम उसी के बारे में ही डिस्कस करेंगे, ठीक है। आपकी बुक में दिया गया है यह model test paper based on chapter one to four. Instruction, ठीक है। इसमें इंस्ट्रक्शन क्या होती है कि आपको क्या क्या करना, read the question paper carefully, कि इस क्वेश्चन पेपर को आप केयरफुली पढ़िए। Do not over write, write neatly, कि इस पर ओवर राइटिंग मत कीजिए और राइट नीटली मीन्स साफ सुथ-, साफ राइटिंग कीजिए, मीन्स सुंदर सुंदर आप लिखिए, ठीक है। तो देखो बच्चों, फर्स्ट जो क्वेश्चन दिया है इसमें है स्टेट ट्रू और फॉल्स स्टेटमेंट दी गई हैं, उसमें आपको बताना है कि जो स्टेटमेंट है वो ट्रू है या फॉल्स है, ओके। और ये आप अपनी बुक में भी फिल करेंगे। Food prepared by plants is store in the form of fat and protein. ये कहता है कि फूड प्रिपेयर किया जाता है प्लांट्स के अंदर, वो किस फैट और प्रोटीन की फॉर्म में स्टोर किया जाता है, किसकी फॉर्म में स्टोर किया जाता है बच्चों, स्टार्च की फॉर्म में। तो ये क्या है, हमारी स्टेटमेंट फॉल्स है, ओके। सेकंड है all living being reproduce in the same way, कि जो, जो लिविंग बीइंग्स हैं वो सेम वे से रिप्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। लेकिन ये भी स्टेटमेंट क्या है बच्चों, फॉल्स है। क्यों? क्योंकि क्या है, डिफरेंट वे से रिप्रोड्यूस करते हैं। Some animals give the birth of young ones and some animals lay the egg, कि कुछ एनिमल्स ऐसे हैं जो यंग वंस को जन्म देते हैं और कुछ ऐसे हैं जो क्या करते हैं, एग ले करते हैं, ठीक है। थर्ड हमारी स्टेटमेंट है a place where an animals live naturally is called its habitat, कि वह प्लेस जहाँ पर लिविंग ऑर्गेनिज्म रहते हैं नेचुरली वो उसका क्या होता है, हैबिटेट। तो ये स्टेटमेंट है बच्चों, ये भी क्या है, ट्रू है। जहाँ पर लिविंग ऑर्गेनिज्म रहते हैं वो उसका क्या होता है, हैबिटेट होता है, ठीक है। नेक्स्ट Fourth स्टेटमेंट है the ability of an animals to merge with its surrounding is called camouflage, कि एनिमल्स के अंदर यह एबिलिटी होती है कि जो सराउंडिंग में जैसा होता है उसके अनुसार ही वो अपने आप में क्या कर लेते हैं, वो चेंज कर लेते हैं, उसको हम क्या कहते हैं, कोमोफ्लैंग कहते हैं। तो ये स्टेटमेंट है, ये क्या है बच्चों, बिल्कुल राइट है। तो इस पर क्या आएगा, ट्रू। ये ऐसे ही आप अपनी बुक में फिल कर लेंगे, फॉल्स, फॉल्स, ट्रू और true. Okay, next question number second है डिफाइन इन वन वर्ड। आपको क्या करना है कि वन वर्ड में इसको डिफाइन करना है, ठीक है। अब वन वर्ड में डिफाइन करना है तो क्या है, plants that grow in marshy area, कि जो मार्सी एरिया में प्लांट्स ग्रो करते हैं उनको हम क्या कहते हैं, कौन से प्लांट्स कहते हैं। तो बच्चों उसका, इसका आंसर क्या होगा, मैनग्रोव प्लांट्स बोलते हैं। तो आप यहाँ पर क्या फिल करेंगे, मैनग्रोव प्लांट्स फिल कर, मैनग्रोव, ठीक है। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन है हमारा the wingless, wing, wing, wingless Young ones of an insect resembling the parents, कि जो विंगलेस यंग वंस होते हैं इंसेक्ट के, वो अपने पेरेंट्स से रिजेंबल करते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं? तो ये कॉकरोच की जब आपने लाइफ साइकिल पढ़ी उसमें आया था बच्चों, उसको हम क्या बोलते हैं? निम्फ बोलते हैं। तो क्या आएगा इसका आंसर? निम्फ आएगा। ठीक है, नेक्स्ट है शेडिंग ऑफ ओल्ड स्किन, कि जो ओल्ड स्किन है उसको उतार देते हैं तो उस स्टेज को हम क्या बोलते हैं बच्चों? उसको बोलते हैं हम मोल्टिंग। क्या बोलते हैं? मोल्टिंग। ठीक है, नेक्स्ट है a long winter sleep of cold blooded animals, कि जो एनिमल्स है वो क्या करते हैं कि लंबे समय में के लिए सो जाते हैं। ठीक है, कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स जो मीन्स कोल्ड को सहन नहीं कर सकते हैं, वो कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स होते हैं, तो वो लंबे समय के लिए सो जाते हैं, उसको क्या बोलते हैं बच्चों? हाइबरनेशन। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है match the following column A with column B, कि जो मैच आप जो ये दिए गए हैं कॉलम ए और कॉलम बी, इनको मैच करना है। ओके, तो फर्स्ट है हमारा thick fur and a layer of fat under skin, कि थिक फर होते हैं और फैट की लेयर होती है स्किन के अंदर, तो इसका आंसर क्या होगा बच्चों? सी, पोलर एनिमल्स के अंदर। ओके, नेक्स्ट हमारा सेकंड क्वेश्चन है larva of a house fly, जो हाउस फ्लाई का लार्वा होता है उसको हम क्या कहते हैं? मैगोट कहते हैं। तो इसका आंसर क्या होगा बच्चों? डी। ओके, नेक्स्ट है वीनस फ्लाई ट्रैप, जो वीनस फ्लाई ट्रैप है वो क्या है? इंसेक्टिवोर्स प्लांट्स है, तो इसका आंसर होगा बच्चों ई। ओके, नेक्स्ट है ब्रीथिंग रूट। ब्रीथिंग रूट्स किसमें होती हैं? मैनग्रोव जो प्लांट्स होते हैं मार्सी एरिया में होते हैं, उनके होती हैं, तो इस, इसका आंसर क्या होगा बच्चों? ए। क्या होगा? मैनग्रोव। नेक्स्ट है फिफ्थ नंबर पर हमारा exchange of gases. Exchange of gases में क्या होगा? किसके द्वारा होती हैं? स्टोमेटा के द्वारा होती हैं, तो इसका आंसर होगा हमारा बी, स्टोमेटा। ओके, ये क्या था? मैच दी कॉलम था। अब मैच दी कॉलम के बाद नेक्स्ट दिया गया है बच्चों, क्या दिया गया है कि ये क्रॉस वर्ड दिया गया है, क्या है, इसको आपको फिल करना है। ठीक है, फिल करने में क्या है कि कैसे फिल करते हैं आप सभी जानते हो। जैसे कि इसमें दिया गया है कि डाउनवर्ड, डाउन का मतलब है कि नीचे की तरफ जब हम फिल करेंगे, जैसे क्वेश्चन नंबर हमारा वन है तो यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर वन जो दिया गया है इस कॉलम में वन है, तो ये क्या है, इस डाउनवर्ड का मतलब है ऐसे नीचे फिल करेंगे। इसके बाद सेकंड जो दिया गया है यहाँ पर दिया गया है अक्रॉस, अक्रॉस का मतलब है कि हम ऐसे इस साइड फिल करेंगे। जैसे टू नंबर पर क्या है, cone bearing plants of hilly region, तो यहाँ पर हमारे टू नंबर पर ये टू यहाँ पर दिया गया है, लेकिन हमें फिल कैसे करना है, ऐसे अक्रॉस में फिल करना है, तो हम इसको ऐसे फिल करेंगे। ठीक है, सबसे पहले तो आपको इसको कैसे फिल किया जाता है वो तरीका है वो पता होना चाहिए बच्चों। उसके बाद हमें इसके क्वेश्चन आंसर पता होंगे तभी हम इसको फिल कर पाते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हमारा क्वेश्चन है वो है डाउनवर्ड में है small opening on the under surface of a leaf leaf for gas exchange. कि स्मॉल ओपनिंग होती है लीफ के सरफेस के ऊपर जिससे गैस एक्सचेंज होती है, तो उसको हम क्या बोलते हैं बच्चों? स्टोमेटा। क्या आएगा फर्स्ट ये आंसर हमारा क्या होगा? Stomata. Okay, non green plant, non green plants क्या होते हैं, क्या बोलते हैं हम उनको? नॉन ग्रीन प्लांट्स बच्चों मशरूम होते हैं। तो यहाँ पर जो हमारा ये Fourth है यहाँ पर लिखा होता है, इसमें क्या आएगा? मशरूम। उसके बाद है attach the leaf with stem, कि जो लीफ होती है वो स्टेम के साथ अटैच रहती है, उसको हम क्या बोलते हैं? तो यहाँ पर फिफ्थ नंबर में, यहाँ पर ये फिफ्थ नंबर है तो उसको हम क्या बोलते हैं बच्चों? स्टॉक बोलते हैं। ओके, अब नेक्स्ट क्या है? अक्रोस में हमें फिल करना है। ठीक है, अक्रोस में हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है cone bearing plants of hilly region, कि जिन कोन शेप जो प्लांट्स होते हैं हिली रीजन में उनको हम क्या कहते हैं? सेकंड नंबर में फिल करना है, तो यहाँ पर ये क्या आएगा बच्चों? कोनिफर। क्या कहते हैं हम उसको? कोनिफर। नेक्स्ट है white jelly like substance inside a bird egg. White jelly like substance होता है बर्ड्स के, के जो एग होते हैं उसके अंदर, उसको हम क्या बोलते हैं? थर्ड नंबर पे ये है बच्चों, क्या आएगा? एल्बू, एल्ब्यूमिन। ओके, नेक्स्ट सिक्स्थ है हमारा a desert plants. Desert plants हमारे कौन से होते हैं? तो क्या है बच्चों? कैक्टस। क्या आएगा यहाँ पर? Cactus. Okay, next the natural place where an animals और ए प्लांट्स लिव और ग्रो, कि नेचुरल प्लेस जहाँ पर एनिमल्स और प्लांट्स है रहते हैं और ग्रो करते हैं तो वो क्या कहलाता है बच्चों? हैबिटेट। तो सेवन नंबर पर यहाँ ये क्या आएगा? हैबिटेट अक्रॉस में। ओके, नेक्स्ट है the larva of house fly. जो हाउस फ्लाई का लार्वा होता है उसको क्या बोलते हैं? क्वेश्चन नंबर एट है और ये हमारा यहाँ पर है क्या है क्वेश्चन नंबर एट, इसका आंसर क्या होगा? मैगोट। ठीक है, जो हाउस फ्लाई का लार्वा होता है उसको क्या बोलते हैं? मैगोट बोलते हैं। तो इस तरह इस पजल को भी आप क्या करना है, आप अपनी बुक में इसको फिल करेंगे। ठीक है, नेक्स्ट दिया गया है draw and colour the life cycle of cockroach. यहाँ पर क्या दिया गया है बच्चों, ये पेज दिया गया है, यहाँ पर आपको क्या ड्रा करनी है, जो कॉकरोच होता है उसकी लाइफ साइकिल है वो ड्रा करनी है। जैसे मैंने यहाँ पर ड्रा कर दिया है, पहले मैंने यहाँ पर एग बनाया है। ठीक है, एग कहाँ से आएगा? अडल्ट कॉकरोच से। अडल्ट कॉकरोच है वो क्या करेगा? एग ले करेगा। ठीक है, एग ले करने के बाद एग बड़ा होकर के किस में कन्वर्ट हो जाएगा? निम्फ में कन्वर्ट होगा और निम्फ से फिर क्या बन जाता है? अडल्ट जो कॉकरोच है वो बन जाता है। तो इस तरह यह डायग्राम आप अपनी बुक में बनाएंगे। ओके, तो देखो बच्चों आज हमने क्या किया है कि जो ये बुक वर्क है, बुक वर्क भी नहीं है, इसमें model test paper दिया गया है। जब आपके Fourth चैप्टर कंप्लीट हो गए हैं, Fourth चैप्टर कंप्लीट होने के बाद क्या है, ये बुक वर्क मीन्स model test paper दिया गया है, जिसको क्या करना है, ये क्वेश्चन दिए गए हैं तो आप अपनी बुक में इनको ऐसे ही क्या करेंगे, फिल करेंगे। ओके, और फिल करने के साथ साथ क्या है, आपको ये याद भी करने हैं और जो ये लाइफ साइकिल है ये आपको क्या करनी है बच्चों, ड्रा करनी है। ठीक है, जो कॉकरोच की ये लाइफ साइकिल है। ओके, इतना ही है बच्चों आज के लिए। आज का आपका होमवर्क यही है कि आप ये model test paper first है इसको अपनी बुक में फिल करेंगे और आप इसको याद भी करेंगे। ओके, धन्यवाद बच्चों।